के लिए मंच पर उपस्थित हैं श्री लक्ष्मण गायकवाड़, श्री अजय नावरिया, श्री कौशल पंवार, संचालक श्री भगवान दास मोरवाल और मंच पर दैनिक जागरण संवादी के तीसरे दिन के पहले सत्र में आप सभी सम्मानित जिनका अभिनंदन कर रहे हैं। दैनिक जागरण प्रकाशन समूह के deputy general manager Shri Prashant Kashyap ji. और इसी के साथ आप सबकी साक्षी में आरंभ होने जा रहा है हमारा पहला सत्र।
मित्रों नमस्कार। जागरण संवादी के इस संस्करण में आखिरी दिन के पहले सत्र में आप सबका स्वागत है। आज का विषय, जैसा कि हमारी उद्घोषिका जी ने बताया, बहुत ही संवेदन संवेदनशील है और संवेदनशील इस मायने में है कि ये संवेदनशीलता किस तरह हमारे समाज में व्याप्त है, यह आप सब जानते हैं। आज का विषय है दलित साहित्य की चुनौतियाँ। मित्रों, ये संयोग है कि आज के सत्र में जहाँ दो युवा लेखक हिंदी भाषा के हैं, तो एक वरिष्ठ लेखक और सोशल एक्टिविस्ट दलितों और डी नोटिफाइड ट्राइब्स के लिए काम करने वाले सामाजिक कार्यकर्ता लक्ष्मण गायकवाड़ जी हमारे बीच मौजूद हैं। मैं शुरुआत थोड़ा सा दलित साहित्य के जो छोटा सा इतिहास है हमारे हिंदी साहित्य का, मैं उससे शुरू करना चाह रहा हूँ। बहुत से जो हमारे सामने बैठे विद्वत विद्वान जन हैं, सब जानते हैं कि दलित साहित्य का, विशेषकर हिंदी दलित साहित्य का इतिहास बहुत पुराना नहीं है। मुश्किल से ये ढाई दशक पुराना विमर्श है और इस विमर्श को केंद्र में लाने के का जो मैं कहता हूँ, जो श्रेय जो जाता है, लाख सहमति और असहमति के बावजूद मैं और एक पब्लिक इंटेलेक्चुअल मैं उसको कहना चाहूँगा, हंस के संपादक श्री राजेंद्र यादव जी को जाता है इसका श्रेय। श्री राजेंद्र यादव जी यादव जी को दो विमर्शों को केंद्र में लाने का मैं श्रेय जाता है, दलित विमर्श और स्त्री विमर्श।
इस ढाई दशक पुराने दलित साहित्य, दलित विमर्श की मैं गवाह रहा हूँ, मैं, मैं मैंने भी देखा है। एक समय था जब उन्नीस से लेकर लगभग 2000, 2002-3 तक दलित साहित्य में, जिसको कहना चाहिए कि एक ऐसा एक ऐसा समय था कि दलित साहित्य को लेकर उस वक्त जो चुनौतियाँ थी, पता नहीं आज वो किस रूप में है या नहीं है, क्योंकि इसका जवाब जो आप लोगों की जिज्ञासा वो तो हमारे सामने ये विद्वतजन देंगे। मैं इस सत्र की शुरुआत करूँ एक मॉडरेटर के रूप में। मैं सबसे पहले आप सबको, सबका जो हमारे पैनलिस्ट हैं, मैं इनका परिचय कराना चाहता हूँ। मेरे सबसे बाईं तरफ कौशल पंवार जी बैठी हुई हैं। कौशल पंवार जी की खासियत यह है कि ये भाषा में, उस देव भाषा में इन्होंने पीएचडी किया किया हुआ है, जिस देव भाषा को पढ़ने पर भी आदिकाल में वर्ण व्यवस्था के चलते एक तरह से प्रतिबंध था। यहाँ तक कहा जाता है कि उस देव भाषा को पढ़ने और बोलने पर कानों, कान में शीशे डाल डाल दिया, पिघलाकर शीशा डाल दिया जाता था। तो उस देव भाषा संस्कृत में इन्होंने पीएचडी किया हुआ है, पेशे से प्राध्यापक हैं। इनकी एक कहानी संग्रह जोहड़ी प्रकाशित हो चुकी है और अभी पिछले वर्ष इनका एक ये बहुत ही महत्वपूर्ण, मैं इसको देख रहा था, इन्होंने अभी ये दिया, एक इनकी पुस्तक है शूद्र स्त्री परतंत्रता एवं प्रतिरोध। तो मैं समझता हूं कि आज के इस सत्र में आपको कोशिश ये की जाएगी कि दलित दलित विमर्श के तहत जो चुनौतियां हैं, जो अभी तक उसने जो रास्ता, जो सफ़र तय किया है, उस पर बातचीत हो। उसके बाद मैं बीच में मेरे उनके बाद बैठे हुए हैं नावरिया जी, संयोग से ये मेरे इलाके रहने वाला हूँ, उसी मेवात के ये भी रहने वाले हैं। इनके दो संग्रह छप चुके हैं। जामिया मिलिया इस्लामिया में हिंदी का पढ़ाते हैं और इनकी कुछ रचनाओं का अंग्रेजी में भी अनुवाद हो चुका है और दो अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में वो टेक्स्ट में पढ़ाई जाती हैं।
तीसरे हमारे जो इस सत्र के पैनलिस्ट हैं, मैं इनको दलित विचारक और चिंतक कहना ज़्यादा मुनासिब समझूँगा, क्योंकि जब हम किसी को चिंतक और कहना चाहिए विचारक की परिभाषा से नवाजते हैं, विशेषण से नवाजते हैं, तो उसके बहुत सारे अर्थ होते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित, सार्क लिटरेरी पुरस्कार इनको मिल चुका है। इनकी एक आत्मकथा बहुत मशहूर रही है, आत्मकथात्मक उपन्यास कहते हैं उसको, उचक्का। गायकवाड़ जी को हम जैसे लोग एक तरह से हिंदी का ही लेखक मानते हैं, मराठी लेखक होने के बावजूद। इनके और उपन्यास हैं दबंग, पत्थर कटवा, वकील पारदी। गायकवाड़ जी डी नोटिफाइड ट्राइब्स के अखिल भारतीय अध्यक्ष हैं। डी नोटिफाइड ट्राइब्स जो एक जमाने में क्रिमिनल ट्राइब्स कही जाती थी, जो जातियाँ, जो कि 1952 में पंडित नेहरू ने डी नोटिफाइड की थी। और चूँकि मैं इस विषय पर इसलिए थोड़ा सा बात कर सकता हूँ या करने का अधिकारी हूँ कि मेरा भी एक उपन्यास रेत उत्तर भारत की एक इसी तरह की तथाकथित अपराधी जनजाति कंजर समुदाय को केंद्र में रखकर लिखा गया है। और मेरा परिचय भी लगभग कुछ ऐसा ही है, मुझे भी थोड़ा सा लिखने पढ़ने का शौक है और हो सकता है कि इसी के मद्देनज़र मुझे यहाँ आमंत्रित किया गया है। मैं जागरण संवादी का हृदय से बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि कम से कम वंचितों, दलितों, शोषितों को वाणी प्रदान करने के लिए वो जिस उदारता से अपने इस संवादी में मंच प्रदान कर रहा है। पिछले वर्ष भी मैं इसी लखनऊ में आया था और संयोग से तब भी यही विषय था और उसमें हमारे जो दूसरे बाहर से मराठी के लेखक आए तो शरण कुमार लिम्बाले थे और काफी विवाद हुआ था। तो बहरहाल जहाँ दलित हो, दलित लेखक हो, दलित विचारक हो, वहाँ विवाद ना हो तो ऐसी कल्पना हम बिल्कुल नहीं कर सकते। तो आज का विषय है दलित साहित्य की चुनौतियाँ और मैं शुरुआत करना चाहूँगा क्योंकि हमारे यहाँ कहा जाता है कि लेडीज फर्स्ट, तो मैं चाहता हूँ कि कि ये मॉडरेटर का काम है कि वो किसको घेरना है, किसको क्या करना है। तो कौशल पंवार जी, आपका जिस तरह का परिचय अभी सब लोगों को दिया गया, आप दलित हैं, उसके साथ साथ स्त्री भी हैं। यानी आप देखिए कि एक करेला दूसरा नीम चढ़ा। आप दलित हैं, साथ में स्त्री भी हैं और लेखन भी करती हैं और संस्कृत से आपने पढ़ाई लिखाई की है। तो वर्तमान दौर में हम लोग ये सब ये जानना चाहेंगे कि एक युवा लेखक होने के नाते दलित साहित्य की ऐसी कौन सी चुनौतियाँ हैं जिन पर आप खुले मन से बात करना चाहेंगी? कौशल जी।
आदरणीय मोरवाल जी, जो इस सत्र के संयोजक हैं, मेरे वरिष्ठ दलित लेखक, सामाजिक कार्यकर्ता और पूरे साहित्य में महत्वपूर्ण हस्ताक्षर प्रोफेसर अजय नावरिया जी और हमारे बड़े भाई के समान लक्ष्मण गायकवाड़ जी और सभागार में उपस्थित सभी साथियों। जैसा कि अभी मुझे आदेश हुआ आ, मैं अपनी बात करने से पहले सबसे पहले अनंत विजय जी का आभार व्यक्त करना चाहूँगी जिन्होंने इस मंच पर मुझे आने का मौका दिया अपनी बात कहने का मौका दिया। दैनिक जागरण संवादी की मैं आभारी हूँ और सभी साथियों का जो आज इस सत्र में यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे कुछ साथी जो जेएनयू के भी हैं, बाहर से भी आए हुए हैं, शामिल हुए, सभी साथियों को बहुत बहुत आभार। जैसे कि आज का विषय है दलित साहित्य की चुनौतियाँ, और जैसे कि संयोजक जी ने पहले ही बताया है कि मेरा चार तरह का डायमेंशन है। एक तरह से मैं संस्कृत पढ़ाती हूँ और कुछ संस्कृत में लिख भी लेती हूँ, कविताएँ मेरी कुछ प्रकाशित हुई हैं। और संस्कृत पढ़ाना और साथ में संस्कृत जैसे गहन भाषा में जो शूद्रों पर, अतिशूद्रों पर, अंतंजे पर जो लिखा गया है, उस पर मैं थोड़ा बहुत दखल अंदाजी करती हूँ। मैं यहीं से अपने बात की, मेरा बात का प्रस्थान बिंदु भी रहेगा। चुनौतियाँ एक बहुत बड़ा एक पहाड़ की तरह हमारे सामने दिखाई देती है, न सिर्फ दलित साहित्य में, बल्कि हम जब भी साहित्य की बात करते हैं, जब भी किसी रचना की बात करते हैं, वो इतना आसान नहीं होता। उसमें चुनौतियाँ अपने आप में समाहित होती हैं और फिर अगर उसमें दलित साहित्य पर बात की जाए तो उसकी चुनौतियाँ का एक एक नया एक भंडार सामने दिखाई देता है। और जो प्रतिस्थापित एक तरह से साहित्य है, उस साहित्य पर बात करना, प्रतिस्थापित से मेरा मतलब संस्कृत जैसे साहित्य या फिर हमारा हिंदी साहित्य है, पंजाबी साहित्य है, अंग्रेजी का साहित्य है, बहुत सारा साहित्य जो भिन्न भिन्न भाषाओं में भारत के संदर्भ में जो लिखा गया है, उन सब में एक जो एक भंडार जो दिखाई देता है और उस प्रतिस्थापित साहित्य पर बात करना सबसे पहले तो चुनौती यही होती है। मैंने अपनी बात की शुरुआत यहीं से की थी कि मैं प्रस्थान बिंदु जो जहाँ से शुरू करती हूँ वो संस्कृत साहित्य से करती हूँ, और मेरा अभिप्राय यही था कि जो एक तरह का जो प्रतिस्थापित साहित्य हमारे सामने दिखाई देता है उस साहित्य में कितना मुश्किल होता है, कितनी चुनौतियाँ होती हैं सिर्फ उस साहित्य का विश्लेषण करने में। अगर हम सृजनात्मक साहित्य को थोड़ी देर के लिए हटा भी दें, जो हमारे सामने प्रतिस्थापित साहित्य है, जब हम उस पर भी बात करते हैं, वो भी अपने आप में एक चुनौती भरा काम होता है। और उसमें अगर आप स्त्री विमर्श को लेके बात करें और दलित की बात करें, और खासकर दलित साहित्य में भी स्त्री दलित साहित्य की बात करें, तो और भी एक बड़ा मतलब अपने आप में बहुत चुनौती भरा काम बन जाता है। आज का जो विषय है, उसी विषय पर, क्योंकि समय की बड़ी पाबंदी है हमारे सामने, पंद्रह मिनट में, बिल्कुल मैं इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया।
हाँ जरा इसका कौशल जी, क्योंकि हाँ मैं हम हाँ कि कम से कम शब्दों में हम ज़्यादा से ज़्यादा पाठ।
और जरूर जरूर जरूर, इसलिए जो जहाँ पर मैं आप सबको पहुँचाना चाहती थी वहाँ आप पहुँच चुके हैं। मेरी बात लगभग पूरी हो ही चुकी है कि ये बहुत बड़ा एक चुनौती का हमारे सामने चुनौती होती है कि उस प्रतिस्थापित साहित्य पर बात करना, उसका विश्लेषण करना, उसका मूल्यांकन करना और फिर उसकी आलोचना करना। आलोचना के बाद जो अगली महत्वपूर्ण कड़ी होती है उसी को आधार बनाकर हम सृजनात्मक जब साहित्य लिखते हैं, वो अपने आप में एक चुनौती है। बस मैं एक लाइन पे और बीच में अपनी बात कहूँगी कि जो आज का जो स्त्री विमर्श, जो एक स्त्री विमर्श के साथ साथ दलित विमर्श और फिर दलित विमर्श के साथ साथ स्त्री जो विमर्श है, उसके सामने एक बहुत बड़ी चुनौती है। और वो चुनौती इस रूप में है कि जब जब स्त्री साहित्य पर बात करती है और खासकर जो जो हमारा जो एक जो जहाँ से आपने बात शुरू की थी वर्ण व्यवस्था की, जो वर्ण व्यवस्था से आगे बढ़कर जातियों में आगे जो विभाजित होता है और उन जातियों में विभाजन होते हुए भी दलितों के अंदर भी जो जातीय विभाजन है, मैं बिल्कुल एकदम इसमें कहने में कोई संकोच नहीं करती कि दलितों के अंदर भी जो जातीय विभाजन है वो भी उतना ही, अगर थोड़ा सा ज़्यादा नहीं तो कम भी नहीं है, वहाँ भी जातीय विभाजन हमें साफ-साफ दिखाई देता है। और जब हम उस दलित विभाजन के बाद जब हम एक, एक पूरे मतलब हम स्तरीकरण की जब हम बात करते हैं, वहाँ पर और ज़्यादा चुनौती हमारे सामने दिखाई देती है, क्योंकि दलित साहित्य में भी एक प्रतिस्थापित
कौशल जी, मुझे लगता है कि ये जो आपने ये जो सवाल उठाया, इस पर इसको हम विस्तार से और आगे जाके बात करेंगे, क्योंकि थोड़ी सी समय सामने घड़ी भी है तो मैं इस पर बार बार नज़र आ रही है।
जरूर। नहीं, मेरी अभी दो मिनट हैं।
जी, नहीं, अभी आप दोबारा भी आपसे हम बात करेंगे।
अच्छा जी जी।
अजय नावरिया जी, आप तो दिल्ली में रहते हैं और लगभग जो हिंदी का जो दलित साहित्य जब जिस वक्त केंद्र में आया था, आप उसको एक गवाह के रूप में भी आपने देखा है। तो आपकी नज़र में दलित साहित्य की ऐसी कौन सी चुनौतियाँ हैं वर्तमान दौर में जिनको कि लेकर आपको ये लगता है कि उन चुनौतियों से आप किस तरह से उनका सामना करें और किस तरह से उसको आगे जाकर और भविष्य की किस तरह की चुनौतियाँ हो सकती हैं?
धन्यवाद मोरवाल जी।
मैं लखनऊ में हूँ और
आदरणीय मंच, सामने आप सभी मित्र, जो बात अभी शुरू की और संस्कृत साहित्य से लेकर वो यहाँ तक लाई कि दलितों के भीतर का भी जातिवाद कहीं कुछ है जो मैं समझता हूँ कि परिवर्तन कोई भी होता है वो प्रक्रियाबद्ध होता है, वो अलग अलग स्टेजेस में, चरणों में चलता है। तो जैसा कि मोरवाल जी अपनी बातचीत में कह रहे थे कि लगभग ढाई दशक, तो ढाई दशक हिंदी का, और अगर मराठी में जाएं तो बहत्तर से जब दलित पैंथर शुरू होता है तब से ये माना जाता है। मगर एक चीज़ जो मैं हमेशा लक्ष्य करता रहा हूँ दलित मराठी साहित्य में और हिंदी साहित्य में, वह ये है कि मराठी साहित्य में, माफ़ करेंगे मुझे लक्ष्मण गायकवाड़ इस बात के लिए, इस बात को कहने के लिए कि मराठी साहित्य जो दलित साहित्य है वो रुक गया है, अवरुद्ध हो गया है। मेरे सामने दो तीन लेखक तो मुझे दिखते हैं जो इस समय भी रचना कर्म में संलग्न हैं, गायकवाड़ जी हैं, शरण कोमल लिम्बाले हैं, मगर मैं ढूंढने पर भी कोई पैंतीस चालीस साल के अच्छे लेखक मराठी में जो दलित राइटिंग कर रहे हैं वो नहीं देख पाता हूँ। इसकी एक वजह है जो मैं समझता हूँ और मैं गलत भी समझ सकता हूँ, वो ये है कि मैं मानता हूँ इस बात को कि जो पहला चरण था, जो पहली प्रक्रिया का पहला चरण था, वो आक्रोश था, और जाहिर है कि वो वो चरण बना रहेगा क्योंकि वो उसका मूलभूत चरण है, मगर उसके आगे जब तक हम दूसरे चरणों में प्रवेश नहीं करेंगे तब तक हम नए साहित्य को उसमें समावेशित नहीं कर पाएंगे। और होगा ये कि वो एक दोहराव में, जिसे रिपीटेशन कहते हैं, जो अक्सर इल्ज़ाम लगता है जो so called main stream literature की तरफ से, आप उसे जो भी कहिए, कि दलित साहित्य में बहुत भटकाव है, दोहराव है। वो वजह वही है जिसकी तरफ इशारा कौशल जी ने किया कि हमने आत्मालोचन का जो दूसरा चरण था उसमें प्रवेश नहीं किया। और जैसे ही हम आत्मालोचन में प्रवेश करते हैं, हम पाते हैं कि ये जो जाति व्यवस्था है ये पूरे भारतीय समाज की विशिष्टता है। क्योंकि दस साल संयोग से मैंने भी हिंदू धर्मशास्त्र पढ़ाया है और संयोग है, मेरे कान ठीक हैं, कोई पिघला हुआ शीशा नहीं डाला गया लोकतंत्र है। तो जामिया में मैंने दस साल पढ़ाया वेद पुराण उपनिषद। तो मैं मैं ये देखता हूँ कि अगर हम आत्मालोचन नहीं करते हैं, जो कि बहुत ज़रूरत है चुनौती की तरह, तो हम उस जाति व्यवस्था को ठीक से नहीं पकड़ सकते। तब हम एक हम और वे में बांट कर उस पूरे संघर्ष को रिड्यूस कर देते हैं। जबकि ये हम और वे अगर आप आत्मालोचन में जाते हैं तो पाएँगे कि उन जातियों के बीच भी है जो दलित जातियाँ हैं, वे भी अपने को श्रेष्ठता बोध से बचा नहीं पाई हैं, वो उनसे ग्रस्त हैं। वो और ये ये जब तक हमारे साहित्य में नहीं आएगा तब तक ये इकहरा साहित्य रहेगा, क्योंकि तब तक सवर्णों को, मैं फिर कह रहा हूँ, मैं सारे सवर्णों को शामिल नहीं कर रहा हूँ, वे सारे सवर्ण जो अब भी उस पारंपरिक जीवन को बहुत श्रेय मानते हैं, जो पुराना था उनकी बात करता हूँ, जो चाहते हैं कि यथास्थितिवाद बना रहे मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो आगे बदलाव चाहते हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। मगर अगर हम आत्मालोचन करते हैं तो हम पाएँगे कि हमें वो समस्याएँ भी दिखने लगेंगी जो दलितों के बीच की अपनी हैं। मगर जैसे ही आप ये बात शुरू करते हैं, और कौशल जी भी जानती हैं, मोरवाल जी भी जानते हैं कि शायद मैं हंस पत्रिका के संपादक राजेंद्र जी के साथ लंबे समय तक जुड़ा रहा, एक युवा विशेषांक भी मैंने हंस का निकाला था, दलित विशेषांक का अतिथि संपादक रहा, सहयोग किया मैंने शिवराज सिंह बेचैन जी को। मैंने पाया कि जैसे ही मैं ये बात शुरू करता हूँ, लोग आंदोलन विरोधी कहना शुरू कर देते हैं। एक टैग लगा दिया जाता है कि ये व्यक्ति आंदोलन का नाश करने वाला व्यक्ति है। तो ये जोखिम, ये चुनौती तो आपको उठानी पड़ेगी, क्योंकि आप साहित्य, वो साहित्य लिख रहे हैं जो विचारधारात्मक साहित्य है, आप मनोरंजन के लिए नहीं लिख रहे हैं। जैसा कि प्रेमचंद ने कहा था कि साहित्य का काम सिर्फ मनोरंजन करना नहीं है, मनोरंजन करना भी है, मगर समाज सुधार और मैं समझता हूं कि जीवन की आलोचना करना है। मैं बहुत हुआ, मेरा ख्याल है लंबी बात, हम बातचीत दोबारा करेंगे। और अभी मैं समझता हूं एक एक पॉइंट और बोलकर मैं बात को ख़त्म करूंगा। ये दलित साहित्य के सामने एक चुनौती और भी है कि दलित साहित्यकार लगभग ज़्यादातर आत्मकथाओं को लिखने में लग गए हैं। अब इसकी वजह से जो बाकी विधाएं हैं वो हमारे पास उंगलियों पर गिनने लायक है। हमारे पास कहानीकार कितने हैं, हमारे पास उपन्यासकार कितने हैं। हम दलित साहित्य की बात बहुत करते हैं, विमर्श बहुत करते हैं, रचनात्मकता के आधार पर हमारा जो योगदान होना चाहिए वैसा योगदान नहीं बन पाता। गायकवाड़ साहब बैठे हैं यहाँ पर, ये इस बात की पुष्टि करेंगे, महाराष्ट्र में लगभग सौ के करीब आत्मकथाएँ लिखी जा चुकी हैं मराठी में, ज़्यादा ही होंगी, स्त्री और पुरुषों द्वारा लिख, मगर क्या वहाँ पचास उपन्यास भी हैं, पच्चीस उपन्यास भी हैं? ये दुखद पक्ष है और ये एक चुनौती की तरह हिंदी दलित साहित्य के सामने है।
अजय नावरिया जी, जिन चुनौतियों की आप बात कर रहे हैं और जो इस सत्र का जो उद्देश्य भी है, मैं समझता हूँ कि धीरे धीरे बात उन्हीं मुद्दों पर आ रही है और उन पर हम अभी और खुलकर बात करेंगे। मैं लक्ष्मण गायकवाड़ जी से अनुरोध करता हूँ। गायकवाड़ सर, हिंदी दलित साहित्य के बारे में अक्सर ये कहा जाता है कि इसका जो मॉडल है वो मराठी दलित साहित्य से लिया गया है, और चूंकि आप दलित साहित्यकार होने के साथ साथ जो डी नोटिफाइड ट्राइब्स हैं उनके लिए भी काम करते रहे, तो जो अजय नावरिया जी ने और कौशल पंवार जी ने जिन चुनौतियों की तरफ हल्का सा अभी इशारा किया है, जिस पर कि अभी आगे और बातें होंगी, क्या दलित साहित्य की, अब मैं खाली मराठी साहित्य की बात नहीं कर रहा हूं, आपने दोनों हिंदी के लेखकों को भी सुना, एक वरिष्ठ लेखक होने के नाते आपकी नज़र में, जिनकी तरफ इन्होंने भी इशारा किया है, ऐसी दलित साहित्य की ऐसी और कौन सी चुनौतियां हैं, क्योंकि आपका एक लंबा अनुभव रहा है, आपने एक पीढ़ी को तो कम से कम ग्रो करते हुए देखा है, तो आपकी नज़र में ऐसे दलित साहित्य की और इस तरह की और क्या चुनौतियां हैं जिनको कि लगता है कि हमारे दलित लेखकों से उसे कहना चाहिए कि रूबरू होना है, अभी आमने सामने करना उनका।
बहुत आभारी हूँ भगवान दास जी। मैं प्रथम दैनिक जागरण संवादी के अनंत विजय जी का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, अभिनंदन करता हूँ कि हम लोगों की दलित साहित्य की चुनौतियों के बारे में आ, ऐसा मौका दिया है लखनऊ में, इसलिए उनका आभार मानता हूँ। आप सभी महानुभाव, मेरे सभी दोस्त और उपस्थित भाइयों, सही बोले तो आ, ये विषय इतना गहन और जटिला भी है।
क्योंकि दलित साहित्य के सामने चुनौती ही है, चुनौती है, यानी चुनौती इतनी है लंबी कि पूछो मत। लेकिन ये दलित साहित्य डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर और महात्मा ज्योतिराव फुले, इन लोगों ने एक स्वाभिमान जगाया महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में नहीं तो पूरे देश में। और जो लोग अपने को खुद को शूद्र या अतिशूद्र या ट्राइबल्स, ये जो अलग अलग तबके थे, वो पहली बार इस देश में दलित साहित्य में जुड़े हैं और एक आवाज़ बुलंद करने के लिए आए हैं। ये ऐसी तो कामें बहुत हुई है। हमारे महाराष्ट्र में ज्ञानेश्वर बहुत बड़े संत या विद्वान थे पहले, जिन्होंने दुरिताचे तिमिर जावो जे जे वांछिल ते ते लाहो, यानी महाराष्ट्र की शुरुआत ज्ञानेश्वर ने और तुकाराम ने जो की है, जो संतों ने की है कि गरीब तबके के आदमी को न्याय मिले और पूरी दुनिया के गरीबों को मिले। लेकिन आज हालत ये है, बाबा साहब आम्बेडकर का ये मिशन आज जब चल रहा है तो मैं समझता हूं कि हमारे दलितों में ही चुनौतियां ज्यादा है। क्योंकि सबसे बड़ा आज मैं देखता हूं, आपने जिक्र किया कि महाराष्ट्र पहले से लिखता आ रहा है, ज्योतिराव फुले से जमाने से लेकर आज तक आंदोलन करते आ रहे हैं, उसका असर तो पूरे देश में है, नहीं ऐसा नहीं है। लेकिन हमारे विभाजन इतने हैं, जो संविधान के अंदर है उनको दलित एस सी एस टी कहा जाता है, लेकिन इसके नीचे भी दलित से दलित है, जो हासियों से भी हासियां है, ऐसा एक तबका है जिसको नोटिफाइड ट्राइब्स कहा जाता है या नोमेडिक ट्राइब्स कहा जाता है। ये डी नोटिफाइड नोमेडिक ट्राइब्स का कोई मसीहा ही नहीं है इस देश में, क्योंकि ये लोग 1871 में लड़ाई की जंग शुरू की, सत्रह सौ जो सत्तावन का बंड हुआ उसके समय बिरसा मुंडा हो, उमाजी नायक हो, टंट्या भील हो, ये लोग जो थे ये क्रिमिनल ट्राइब्स हो गए। इसकी लिस्ट बन गई 1871 में। 1871 में माँ के पेट से जन्म से ही बच्चा क्रिमिनल ट्राइब्स होता है, ऐसा कानून इस धरती पर बना और वो कानून आज तक चलता है। ये आपको जानकारी भी जरूरी है। 80 साल हमारे जो बुजुर्ग है वो कैद खाने में पड़े थे और आज़ादी के बाद जो आज़ादी की जंग लड़ने वाले लोग हैं वो सैंतालीस में आज़ाद नहीं हुए, तो 31 अगस्त उन्नीस सौ बावन को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हम आज़ाद है, लेकिन आज़ादी की जंग लड़ने वाले आप ट्राइब आज से विशेष मुक्त करता हूं, यानी विशेष मुक्त इकतीस अगस्त बावन को, यानी आज़ादी के पाँच साल सोलह दिन के बाद आज़ादी मिलने से हम संविधान के बाहर है, ये बहुत लोगों को कम मालूम है। जो एस सी के भी जो चुन के आने वाले सांसद होते हैं, उनका भी हमारे बारे में पता नहीं है, वो एक लफ्ज भी संसद में कोई पूछता नहीं है। क्योंकि आज लक्ष्मण गायकवाड़ यहाँ बैठा है तो मैं प्रथम नागरिक नहीं हूँ देश का, मैं सेकंड सिटीजन हूँ, क्योंकि मेरी जितने 200 जनजाति के लोग 1871 में जो अंग्रेज ने लिस्ट बनाई थी, वो आज भी इस धरती में, ये भारत में 10 करोड़ लोग जन्म से स्टिग्मा लेकर चोर गुनेगार उच्च के नाम से जाने जाते हैं। इनका कोई रखवाला नहीं है। इनका संविधान में जिक्र न होने से इनका कोई बजट नहीं बनता, इनका शिक्षा नहीं है। 10 करोड़ में से वन परसेंट भी एजुकेशन नहीं है।
जी।
और ये चुनौतियां हमारे सामने सबके। और आज तो हमारे देश में धर्म के नाम पर, जाति नाम पर, आरक्षण के नाम पर इतना विवाद चल रहा है और हम लोग तो डूब रहे हैं। हमारे सामने आज ये एक परेशानी है कि क्या हमको इंसान मानते हो, हमें इंसानियत को देना चाहते हो, मानवता कुछ बहाल करना चाहते हो, तो पहले हिंदू धर्म में जो पिछड़े हुए लोग हैं उसको कब न्याय देने वाले हो? क्या उसको फिर से गुलाम बनाने वाले हो? फिर उसको हनुमान बना के पूंछ लगा के उसका मुंह काला करके फिर घुमाने वाले हो? तो ये अगर नहीं होना है तो देश में पहले इंसानियत के तरफ मुड़ जाना, ये आह्वान सबसे बड़ा चुनौती है दलित साहित्य में कि मेरे समाज को न्याय कैसा मिले। और डी नोटिफाइड ट्राइब चोर गुनेगार नहीं है, ये देश की जंग लड़ने वाला समाज था, आज उसको न्याय मिलने की और संविधान में नाम दर्ज होने की, उनको न्याय मिलने की जरूरत है।
जी, बहुत आपने इस बातचीत को और थोड़ा सा गंभीर बनाया है गायकवाड़ सर। मुझे ऐसा लगता है उसका उस, उसकी तरफ इशारा गायकवाड़ जी ने उस तरह से नहीं किया जितने कौशल पंवार जी और अजय नावर जी ने किया है। मुझे ऐसा लगता है कि दलित साहित्य की आज भी सबसे बड़ी चुनौती जो उसके भीतर पनपता जो जातिवाद है, ये सबसे बड़ी चुनौती है। मुझे याद है इसकी, इसका जो एक बहुत अच्छा उदाहरण देखने को मिला वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में ओम प्रकाश वाल्मीकि की कहानी छपी थी इंडिया टुडे में, शव यात्रा। उस शव यात्रा कहानी को लेकर हमारे दलित समुदाय, मैं दलित समुदाय की बात कर रहा हूँ, बल्कि समूह की बात करूँगा, उस दलित समूह के जो दूसरे दलित लेखक थे उन्होंने उसकी बहुत आलोचना की और यहाँ तक कहा गया कि जिस प्रेमचंद की कहानी कफन को जो ओम प्रकाश वाल्मीकि दलित विरोधी कहानी घोषित कर चुके हैं, वही काम ओम प्रकाश वाल्मीकि ने अपनी शव यात्रा कहानी को लिखकर पूरा किया। और उसकी, और उसके बाद इस पर बहुत लंबी बात हुई, बहस चली। शोरा सिंह बेचैन संयोग से वो आ नहीं पाए क्योंकि वो सत्र में ये भी थे, और उस सत्र का अगर वो होते तो थोड़ा सा और ये बहस और अच्छी होती। तो ये जो जातिवाद की जो की जो सबसे बड़ी चुनौती है, और ये जातिवाद कोई ऐसा नहीं है कि दलितों का कोई समुदाय ने कोई अपनी तरफ से उड़ा हुआ है। दरअसल जो हमारी एक कहना चाहिए कि हिंदू वर्ण व्यवस्था जो धीरे धीरे जो दलितों में भी शिफ्ट हुई, ये उसका ही प्रभाव है। और इस दलितों में इस भीतर के भीतर जो जातिवाद पनपता है, इसका एक उदाहरण मैं देता हूं। पिछले वर्ष मुझे दो दो पुस्तकों को देखने का मौका मिला। एक थी राजस्थानी की एक, एक कहानी संग्रह था, शायद मुझे ध्यान नहीं है, पपेलो चमार, और एक और कविता संग्रह आया था हमारे वरिष्ठ लेखक शोरा सिंह बेचैन का, उसका शीर्षक था चमार की चाय। मुझे ये दोनों इन पुस्तकों का शीर्षक पढ़ने के बाद मैं थोड़ा सा ऐसा इस रूप में हुआ कि जब हम दलित की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं ये जो हमारे अंदर जो बहुत तेजी से जो जातिवाद पनप रहा है, जो श्रेष्ठता बोध है, कहीं उसका परिणाम तो नहीं है। वरना इन शीर्षों शीर्षकों की बजाय इन पुस्तकों का शीर्षक दलित की चाय भी हो सकता था या पपेलो दलित भी हो सकता था। मैं कहना यह चाह रहा हूं कि ये जो इस तरह की चुनौतियां हैं, ये दरअसल सबसे बड़ी चुनौती है। और इस चुनौती का सामना करने के लिए हिंदी साहित्य, दलित साहित्य को अभी कहना चाहिए कि बहुत लंबी यात्रा करनी पड़ेगी। मैं कौशल पंवार जी से फिर आता हूं इनके पास। हिंदी के एक लेखक हुए हैं रतन कुमार सांभरिया, उनकी कहानी है शर्त। मैं इस कहानी का जिक्र इसलिए जानबूझकर करना चाह रहा हूं कि इसका जवाब मैं कौशल पंवार जी से जानना चाहूंगा। उस कहानी का लब्बो लुबाब यह है कि अगर कोई सवर्ण जाति का पुरुष दलित जाति के साथ दुष्कर्म या कुछ इस तरह की हरकत करने की का प्रयास करता है तो लेखक का की स्थापना यह है कि दलित समुदाय के लेखक को भी सवर्ण जाति की स्त्री के साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं ये जो पुरुषवादी पितृसत्तात्मक जिसको हम, जो हमारे अंदर जो पनप रहा होता है पुरुष के अंदर, उसमें ये नहीं है कि थोड़ी देर के लिए लेखक ये भूल जाता है कि मैं जब ये बात कर रहा हूं तो मैं किसी समुदाय की बात नहीं कर रहा हूं, मैं स्त्री की भी बात कर रहा हूं। तो कौशल पंवार जी, ये जब इस तरह की का लेखन जब हमारे हिंदी पाठकों के सामने आता है तो उनके अंदर दलित साहित्य को लेकर कई सारे सवाल उठ खड़े होने जाहिर सी बात है। मैं पूछना आपसे ये चाह रहा हूं कि आपकी प्रतिक्रिया एक दलित और ऊपर से लेखक होने के नाते इस तरह की रचनाओं को लेकर किस तरह की होगी? आप इसको मैं ना कहना चाहिए कि खुले मन से कहिए, आप ये भूल जाइए कि आप दलित हैं कि इस वक्त आप स्त्री के रूप में ये बात करना चाह रहा हूं।
देखिए, मैंने शर्त कहानी पढ़ी नहीं रतन कुमार सांभरिया की, लेकिन आपकी बात को मैं इंडोर्स करती हूँ, आपने पढ़ा है। मैं ये कहना चाहूँगी कि ये डेंजरस मानसिकता है, चाहे वो दलित के द्वारा उठाई गई हो या गैर दलित के द्वारा उठाई गई हो या किसी भी क्षेत्र के द्वारा उठाई गई हो। आखिर महिला से ही बदला क्यों लिया जाता है? आप आप पुरुष अगर किसी तरह का कोई दुष्कर्म करता है, चाहे वो दलित पुरुष हो या फिर कोई भी अपर कास्ट का पुरुष हो या कोई भी हो, किसी भी तबके का हो, अगर ये मानसिकता आप साहित्य में भी लेके आ रहे हैं, मुझे लगता है आप साहित्य को कहीं ना कहीं साहित्य का नाम बदनाम कर रहे हैं। ये साहित्य नहीं है। साहित्य मानवीय आधारित होता है, साहित्य समता पर आधारित होता है, साहित्य न्याय की मांग करता है। और न्याय की मांग अगर एक दूसरे के ऊपर अन्याय करके न्याय की मांग खड़ा होती है या महल खड़ा करना चाहते हैं आप, तो मुझे लगता है कि एक स्त्री होने के नाते मुझे, हमें ऐसे न्याय की फिर जरूरत नहीं है। हम अपना न्याय स्त्रियां खुद करना जानती हैं। दूसरी बात मैं ये कहूंगी कि अगर ऐसी कोई चीज उभर के आती है तो उसका न सिर्फ दलित स्त्रियों को विरोध करना चाहिए, बल्कि एक कोई भी साहित्यकार, चाहे वो किसी भी भाषा का क्यों ना हो, उसको उसका जवाब देना चाहिए। क्योंकि हम अगर इस तरीके की आप अराजकता वाला साहित्य अगर लेके आते हैं, मैं इसको अराजक की स्थिति में मानती हूँ, तो एक एक अराजकता की स्थिति पैदा होने के बाद ना तो लोकतंत्र लोकतंत्र बचता है और ना संविधान बचता है। लोकतंत्र और संविधान, जो संविधान जो हर एक व्यक्ति को अपना जीने का अधिकार देता है, वहाँ ये कहाँ लिखा हुआ है कि आपके ऊपर अगर कोई अत्याचार करता है तो आप उसके बदले में ऐसा ही करिए। आप इसका मतलब ये हुआ कि आप में उसको रोकने का कोई पॉलिसी नहीं है, कोई समाधान नहीं है, कोई साहित्य में भी कोई लेखनी ऐसे शब्द आप उसमें नहीं घड़ना चाहते जो इस तरीके के अत्याचारों को देख के एक मानसिक दिवालियापन की तरफ जाते हो। मैं बिल्कुल एकदम इसका विरोध करती हूँ।
जी नहीं, बिल्कुल।
दूसरी चीज मैं ये कहना चाहती हूँ कि बिल्कुल सही है, कि जो साहित्य के अंदर जो जातियों का जो स्तरीकरण जो हमें दिखाई देता है आज, उसकी जड़ को भी देखने की ज़रूरत है। आखिर वो ये मानसिकता आई कहाँ से? क्यों एक अगर मैं सफ़ाई कर्मचारी की बेटी हूँ और मेरे अंदर ये ग्लोरिफिकेशन की भावना आती है, मैं इसको ग्लोरीफाई करती हूँ साहित्य में भी, अपनी बातचीत में भी, अपने कामों में भी, तो कहीं ना कहीं वो मनोविज्ञान काम कर रहा होता है। जो जो एक मैं इसको दलितों का संस्कृताइजेशन कहना चाहूँगी, बल्कि जो एक संस्कृति जो आपने अपने सामने रखी हुई है, जो एक प्रतिस्थापित संस्कृति है जहाँ आप एक को दूसरे से श्रेष्ठ समझना चाहते हैं, जो एक श्रेष्ठता का जो भाव जो जातियों के अंदर भी आ रहा है, वो कहीं ना कहीं उसके साहित्यिक कारण, उसकी मनोवैज्ञानिकता, उसका सामाजिक कारण, उसकी पूरी की पूरी एक परंपरा जहाँ से वो पनपा था, उसको देखने की मुझे लगता है जरूरत है। और जब तक कोई भी साहित्यकार, न सिर्फ दलित साहित्यकार बल्कि कोई भी साहित्यकार जब तक संवेदनशील होकर इन पूरी की पूरी स्तरीकरण की प्रक्रिया को नहीं समझता, तब तक मुझे लगता है उसका लेखन एक तरह से मनोरंजन का साधन है। आप उसमें मनोरंजन कर सकते हैं, लेकिन उसमें न्याय की भावना आपको दिखाई नहीं देगी।
कौशल जी हाँ जी।
मैं अंतिम रूप से, मैं लक्ष्मण गायकवाड़ जी हमारे वरिष्ठ लेखक हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी, उनकी बात को भी पूरा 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 इंडोर्स करती हूँ कि आज़ादी के, बस लास्ट, आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी क्या वजह है, ना सिर्फ दलित साहित्यकारों की ज़िम्मेदारी है ये, बल्कि आम व्यक्ति की भी ज़िम्मेदारी है कि वो जातियाँ जो जा, जो अपने जीवन के प्रश्न को लेकर लड़ रही हैं, उनकी आवाज़ साहित्य में क्यों नहीं दिखाई देती।
क्योंकि समय हमें घड़ी थोड़ा सा <laughs> जी, क्योंकि कुछ सवाल दस
बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी मित्रों पिछले दिनों आपने सुना होगा कि दलित शब्द पर जिस तरह से प्रतिबंध लगाने की कोशिश की गई थी, उस पर बहुत तीखी प्रतिक्रिया हमारे दलित लेखकों की तरफ से व्यक्त की गई थी। अजय जी, ये जो शब्द को लेकर, और अभी शायद पिछले दिनों तो सरकार ने ये नोटिफिकेशन भी जारी किया है कि आप दलित शब्द का इस्तेमाल नहीं करेंगे, अनुसूचित जाति का इस्तेमाल शब्द करेंगे। तो हम सब ये जानना ये चाहेंगे कि अगर मान लीजिए दलित शब्द को सरकार हटाना चाहती है और दलित बुद्धिजीवी उसको रखना चाहते हैं, तो इस रखने या ना रखने का एक आम दलित उस पर क्या इसका असर पड़ेगा, क्या फर्क प्रभाव पड़ सकता है इस पर?
देखिए, मैं पहले आपके जो आपने कौशल जी से सवाल किया था रतन कुमार सामरिया जी की कहानी शर्त को लेकर, मैं एक बात उस पर ज़रूर कह दूँ कि रतन कुमार सांबरिया खुद को दलित साहित्यकार नहीं मानते हैं। वो आज से नहीं, मुझे ध्यान है सन 2000 में शायद उनका कथाक्रम में यहीं शैलेंद्र सागर जी की पत्रिका में लेख छपा था, मैं दलित साहित्यकार नहीं हूँ, दलित चेतना का लेखक हूँ, दलित चेतना का कहानीकार हूँ।
जी
तो एक तो ये वो घोषित रूप से दलित साहित्यकार नहीं। दूसरी बात, अगर आप उनकी कहानी को महत्व दे रहे हैं कि वहाँ पर उन्होंने एक ऐसी शर्त रखी, वो कहानी संयोग से मैंने पढ़ी हुई है इसलिए कह रहा हूँ, तो उस कहानी में वो एक शर्त रखते हैं कि सवर्ण जिसने रेप किया है वो वो उस कहते हैं कि तुम बदले में तुम इस उसकी लड़की भी हमको एक उसके लिए दी जाए। तब आपको ये भी याद रखना चाहिए कि जो वास्तव में अपने को दलित लेखक कहते हैं और इतने लंबे समय से लिख रहे हैं, मोहनदास नैमिश्राय की कहानी आप याद करिए, अपना गाँव। और उसमें वो बहुत साफ जब ये बात आती है कि उन्होंने कुछ कुछ बिगड़ैल दबंगों ने, सवर्णों ने महिला के साथ बदतमीज़ी की, उसे गाँव में नंगा घुमाया, तो वो जवान लड़के कहते हैं कि हम भी उनकी औरतों को नंगा घुमाएँगे। और मोहनदास नैमिश्राय के पात्र कहते हैं कि ये बिल्कुल नहीं होगा, बीरबानी उसकी हो चाहे हमारी, वो इज्जत है। तो ये ये कंट्राडिक्शन ऐसा नहीं है कि एक कहानीकार के आधार पर हम पूरा दलित साहित्य का निष्कर्ष निकाल सकते हैं। एक चीज़। दूसरी चीज़ जो आप दलित को लेकर आप कह रहे हैं, देखिए दलित शब्द को लेकर जिन लोगों ने ये याचिकाएँ डाली कि इसको बैन किया जाना चाहिए, अब वो फिर से इसके खिलाफ लोग डाल चुके हैं कि इसको बहाल किया जाए। ये शब्द ये शब्द किसी पर, किन्हीं समूहों पर, दलितों की जातियों पर लादा नहीं गया है, ये उनका चुनाव है। और जो चीज़ चुनाव होती है उसमें शर्म नहीं होती, उसमें स्वीकारोक्ति होती है, उसके पीछे एक इतिहास बोध होता है। अब अगर किसी को हरिजन या अछूत कहा जाए तो ये हमारा चुनाव नहीं है। तो अगर दलित हमारा चुनाव है और जब दलित साहित्य इतना लिखा जा चुका है, विमर्श इतना बन चुका है, इस पर अलग से सेंटर्स चल रहे हैं, विदेशों में इतनी, इतना काम हो रहा है, तब आप उसे बैन कर देंगे तो ये तो सब चीज़ों को बैन करना हो गया। मतलब आप एक शब्द को बैन नहीं कर रहे हैं, पूरी परंपरा को बैन कर रहे हैं। चिंतन की पूरी एक परंपरा है दलित शब्द के साथ। एक चीज़ और जो मैं यहाँ साथ ही जोड़ दूँ कि पिछले सत्तर सालों में जो, क्योंकि हमारा विषय भी यही है, माफ़ कीजिए मेरे मुंह पर लाइट लगती है तो मैं मुझसे सामने बहुत देखा नहीं जाता। हाँ? अच्छा एक मिनट बस, कि एक एक जो चुनौती यह है कि पिछले सत्तर सालों में जो बदलाव हुआ है पूरे लोकतंत्र के, लोकतंत्र की जैसी भी स्थिति रही, जैसी भी बहाली हुई, लोकतंत्र हमारे यहाँ पर उसने एक अच्छा काम ये किया है कि उसने लोगों के अंदर एक आत्मविश्वास दिया कि हम भी इस देश के नागरिक हैं, जिनको ये पहले महसूस ही नहीं होता था। हम हम इस राष्ट्र का हिस्सा हैं, उनको लगा। मगर इन सत्तर सालों में जो बदलाव आया है, उसकी वजह से हिंसा का रूप बदल गया है। पहले आप देखेंगे ग्रामीण क्षेत्रों की हिंसा में और शहरी क्षेत्रों की हिंसा में जो दलितों के प्रति होती है, वो दोनों अलग अलग तरह से होती है। जैसे, पता नहीं आप लोग कितना महसूस करते हैं कि नहीं करते हैं। मेरा बेटा 20 साल का है, जब वो कॉलेज जाता है तो जब वो उससे जाति पूछी जाती है तो वो हिचकता है, मगर एक सवर्ण लड़का नहीं हिचकता है। ये है, और वो वो जो पूछना है, आप देखेंगे आमतौर पर दलित या पिछड़ी जाति के लोग जाति नहीं पूछते कॉलेजों में। पूछने वाले सवर्ण होते हैं, शुरुआत वही करते हैं कि आप कौन, किस कास्ट के हो, क्योंकि अंततः उनके पास वो एक वेपन है जिससे वो मार देंगे कुछ। अगर आपके पा, उनके पास ज्ञान नहीं है, नॉलेज नहीं है, उनके पास वोकेबुलरी नहीं है, शब्द ज्ञान नहीं है, मेरिट नहीं है, तो भी उनके पास एक हथियार है और वो है उनकी जाति की का उच्चता बोध, जिससे वो अंत में वध करेंगे। तो ये एक चुनौती हमारे सामने रहती है दलित साहित्य के सामने कि हम उन टेंडेंसीज को, उन मनोवृत्तियों को भी साहित्य में लाएं जो कि अब शहरों में बहुत प्रच्छन्न रूप में चल रही हैं। एक आदमी मुझसे हाथ मिलाता है और हाथ मिलाने के बाद ऐसे करके हाथ साफ कर लेता है। क्या मैं नहीं देखता हूं कि उसने ऐसा क्यों किया?
अजय जी, मैं थोड़ा सा माफ़ी क्योंकि हमारे जो सामने
जबकि तो ये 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 सब चीज़ें अगर आप नोटिस करेंगे तो आप पाएंगे कि चुनौतियां तो बहुत हैं।
जी जी।
धन्यवाद।
देखिए, अब चूंकि हमारे पास कुछ समय की, मैं बार बार घड़ी पर, और मैं चाह रहा था कि आप लोग आ, बात करें, और देखिए बहुत सारे हाथ, मुझे लग रहा है कि सत्र को जस्ट डबल इसको समय ज़्यादा देना चाहिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे हाथ कुछ सवाल अपनी जिज्ञासाओं को शांत करने के लिए खड़े हुए हैं। तो मैं चाहूँगा कि जी आप अपना पहले परिचय दीजिए और फिर, और देखिए, हाँ ये हैं? बस सवाल सीधा हो, संक्षेप में हो। हाँ, जी जी जी।
हेलो नावरिया जी, मैं दीपक त्यागी हूँ, गोरखपुर से आया हूँ और मेरा सवाल आपसे ही है। और दलित साहित्य में यह ठीक है कि दलित साहित्य एक तरह का नहीं है, जितने लेखक हैं उतने तरह की चेतना, उतने तरह के भाव, उतने तरह के संदर्भ। बहुत सारे सवाल तो आपके जवाब से मिल गए, लेकिन एक सवाल यह है कि साहित्य का काम होता है कि अपना आलोचक भी पैदा करना।
और दलित साहित्य एक लंबा समय हो रहा है। मैं चाहता हूँ कि दलित साहित्य यह काम करने में क्यों अभी असमर्थ है, रचनाकार ही क्यों स्वयं का आलोचक है? धन्यवाद।
मैं अजय जी, आप इसको थोड़ी देर, आप ज़्यादा, मैं थोड़ा समय हाँ गायकवाड़ जी को मैं क्यों, जी।
मैं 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 जरा मेरी बात करना चाहूँगा क्योंकि आप इतने अपेक्षा से आए हैं। ये देखिए, मैं दलित साहित्य कमज़ोर मानता नहीं हूँ। एक तो दलित साहित्य वो है जो इंसानियत को, बुनियाद को, स्वाभिमान को लेकर जो खड़ा है, उसको हम दलित साहित्य, और ये क्रांतिकारक साहित्य है जो महिलाओं को, नीचे गिरे तबकों को न्याय दिलाने के लिए खड़ा है। वो अपना सवाल साहित्य में पूछता है कि क्यों मैं इंसान नहीं हूँ, मुझे जानवरों से बदतर क्यों यहाँ ये इस्तेमाल किया जाता है हर धर्म में। तो हमारा सवाल ये है कि दलित साहित्य आज खाली भारत में नहीं है, विश्व में चमक रहा है। तो आप बदलने की बात कर रहे हैं, बदलना है तो आपकी मानसिकता पहले बदलो। जो आपके ग्रहण में बैठा है कि दलित कुछ करता है, अभी बरोबरी का स्थान अगर दलित साहित्य आम साहित्य से जुड़ता है तो ये कद बनता है। हमारे मराठी में कहावत है कि बाप का जूता अगर बेटे को पैर को आए तो बाप ने अपने बेटे को बराबर का दर्जा देना चाहिए, हमेशा लिए उसको डंडे से मारना नहीं चाहिए। भारत में आज दलित साहित्य अपने बराबर का हो गया है, उसको सम्मान दो, वो आपसे बराबर मिलेगा। और इसको खत्म करने की बात नहीं, वो जो उठता है वो बोलता है ये बदल दो, वो बदल दो। अरे नाम बदलने से क्या होता है, शब्द तो शब्द होता है। और इसी को लेकर आज हम लिख रहे हैं, और संविधान जब तक है तब तक हम लिखते रहेंगे। डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर, ज्योतिराव फुले, शाहू महाराज, ये जो परंपरा हमारी है, ये इंसानियत, हमारे संत तुकाराम बोलते की तुझं आहे तुझं पाशी पण तू जागा चुकलाशी, देह देहाचे मंदिर, आत्मा हाच परमेश्वर, यानी इधर उधर मटको मत, सब अपने पास है। और दलित साहित्य यही कहता है कि देश के हर तबके के लोगों को न्याय देने के लिए हमारी लेखनी उठी है। जब तक हम इस देश में समानता नहीं लाएंगे, सबको न्याय नहीं दिलाएंगे, तब तक दलित साहित्य बरकरार रहेगा, ये कोई बंद नहीं करेगा।
आ, आपका उत्तर हो गया।
अजय जी जरा जवाब दे दीजिए फटाफट।
आ, मैं सर मैं सर डॉक्टर राम सुधार सिंह वाराणसी से। मेरा सवाल यह है कि ऐसा माना गया है कि दलित लेखन केवल दलित जात के लोग ही कर सकते हैं अथवा दलित विमर्श के समर्थक दलित जात में पैदा हुए लोग कर सकते हैं, और यह मानना दलित लेखकों का ही है। और अगर यदि सही है तो फिर प्रेमचंद, निराला और नागार्जुन कहाँ जाएंगे? और इसी के साथ एक सवाल और, जिसको पवार मैडम का शब्द ले लूं कि डेंजरस नजरिया अगर दलित साहित्य में आ रहा है, डेंजरस मानसिकता, तो क्या सवर्ण और दलित में विभाजन रेखा चौड़ी नहीं हो रही है?
नहीं जरा जी जी।
नहीं, ये तो बात सही है आपकी। हम चाहते हैं कि दोनों में तफावत न रहे, हम एक जगह आए। अभी एक घर बनाइए ना एक मकान बनाइए, आप अलग मकान में रह रहे, आप खुद को श्रेष्ठ मान रहे और दलित के मकान की तरफ गुजरना भी नहीं चाहते, तो ये गलत है। और हम ये प्रेमचंद को भी मानते हैं, निराला को भी मानते हैं और भीष्म साहनी को भी मानते हैं, कृष्ण सोबती को भी मानते हैं, और जो मुर्दैया लिखा है जो अपना तुलसीराम ने, तो उसको भी मानते हैं। वही ये देखिए, हम ये भारत की संतान है। जब तक हम हमारी जो संस्कृति जो बीच में अटकी है उससे सब बाहर निकलो पिंजड़े से। और इंसान प्रथम है इस देश में, जाति धर्म से भी बढ़कर इंसान बड़ा है, उसके लिए जोड़ो और एक मकान बनाओ, एक विचारधारा बनाओ, एक देश में भाषा बनाओ और सबका दुख पूरा वंचित लोगों को साथ में लो। हमें चोरी करने का मौका फिर से मत दो। जिस देश में रोटी के लिए चोरी करना पड़ता है वो देश कभी एकता नहीं लाता। और हम चाहते हैं वो रोटी चोरने वाला लक्ष्मण गायकवाड़ चोर गुनेगार नहीं है, वो समाज और वो देश गुनेगार है जो रोटी के लिए मुझे चोरी करनी पड़ती है। ये भी हमको देखना पड़ेगा।
मैं जी
मोरवाल मोरवाल जी इधर इधर इधर।
जी
आ, मेरा प्रश्न है लेकिन उसके बस बस एक मिनट में।
सर, देखिए तो मुझे इशारा किया जा रहा और घड़ी जी
अंतिम अंतिम। पहली बात तो ये कि
चलिए, इतनी इतनी मैं छूट दे सकता हूँ, आखिरी प्रश्न है।
हाँ पहली बात तो ये कि जो मंच से कहा गया मंच तभी सम्मानित है जब मंच अपने श्रोताओं से सम्मानित होता है।
जी चलिए।
मैं यहाँ से आपकी इस बात का बहुत विरोध करता हूँ कि हम दलित से हाथ मिलाने के बाद अपना हाथ पोंछते हैं।
जी जी
मैं मैं आप आपके जो दलित हैं डॉक्टर विवेक कुमार प्रोफेसर विवेक कुमार जेएनयू में वो मेरे बचपन के दोस्त हैं और वो और हम मैं ब्राह्मण हूँ वो दलित है और हम एक थाली में खाना खाते हैं। इस बात को याद रखिएगा।
मैं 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 जवाब देना चाहूँगी।
नहीं देखिए, ये ये सुनिए
नहीं एक मिनट
मैं जवाब दूँ सर?
सुनिए सुनिए, ये अपवाद
एक एक मिनट
सर मैं जवाब देती हूँ।
अपवाद जो है पूरे समाज का सच नहीं होता सर।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
अपवाद, ये अपवाद है ये
मैं चाहूँगी कि इसका जवाब देने की अनुमति
मैंने अरे
तो।
मुझे दी जाए।
और और चीजें, बहुत चीजें बदली भी है सर, ऐसा नहीं, नहीं हम तो कह रहे हैं इस बात को।
डॉक्टर कौशल एक मिनट। मोरवा मोरवाल जी मेरी बात आने दीजिए।
नहीं नहीं सुनिए जी
मैंने मैंने आपसे अपनी बात कही मेरा प्रश्न ये है क्योंकि यहाँ से ये संदेश नहीं जाना चाहिए। मेरा प्रश्न ये है कि वो दलित और वो ब्राह्मण वो दलित और वो ठाकुर जो परस्पर भाईचारे से रह रहे हैं उन पर आप कोई कहानी क्यों नहीं लिखते?
हमने बहुत कहानी लिखी है ऐसे बारे में, और ब्राह्मण और दलित आने वाले दिनों में एक जगह आएँगे और सबको एक साथ लेके इस देश में चलेंगे, ऐसा हम साहित्य लिख रहे हैं।
मैं मैं यूनिवर्सिटी का ही उदाहरण दे के आपकी बात कहना चाहूँगी। ये बिल्कुल सही है कि हम कोई ऐसा संदेश यहाँ नहीं देना चाहते जहाँ खाई चौड़ी हो जाए, लेकिन इस सच्चाई से भी इनकार नहीं किया जा सकता। सर, जिस यूनिवर्सिटी की आप बात कर रहे हैं, प्रोफेसर जेएनयू प्रोफेसर विवेक कुमार जो जेएनयू में है, वहाँ से ही मैंने पीएचडी की है। और वही उसी यूनिवर्सिटी की कड़वी सच्चाई ये है कि जहाँ जिस स्टूडेंट जिस बेंच पे बैठते हैं, खासकर दलित स्टूडेंट, एक ही क्लास में जब बेंच पे बैठा जाता है, उस बेंच पे वो दूसरा स्टूडेंट बैठना पसंद नहीं करता। आज की बात बता रही हूँ मैं आपको ये। आप आप इस सच्चाई को भी स्वीकार करिए। नहीं नहीं, आप आप सिर्फ कुछ उदाहरण लेके आप ये कहें कि नहीं नहीं सच्चाई ये नहीं है, ऐसा नहीं है।
जी।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं है। आप पूरे एक समाज को, पूरे एक समाज को जो प्रचलन में है, उसकी उस सच्चाई को भी, उस सच्चाई को भी आप इनकार नहीं कर सकते।
आप बस एक।
मुझे लगता है हमें अपनी स्वीकृति इस पे लेनी चाहिए।
ये ये देखिए ये देखिए,
हमें इस बात को मानने से इनकार नहीं किया जा सकता कि समाज में आज भी भेदभाव उतना ही है,
देखिए, मेरा आप सब लोगों से, देखिए जो सामने बैठे मेरे श्रोता है,
ये ये ये
आज भी उतना ही है।
दर्शक है, मैं उनसे मेरा अनुरोध
देखिए,
ऐसा नहीं है कि भेदभाव नहीं है
है कि जरा कम से
नहीं नहीं
समाज के अंदर।
कम इस
नहीं नहीं, ये
आप दिल्ली जैसी
सहिष्णुता को बना के रखनी चाहिए।
देखिए,
जिस समुदाय को लेकर सदियों से अत्याचार होते रहे, अगर वो अपनी बात कह रहा है तो आप
यूनिवर्सिटीज में, जेएनयू जैसी यूनिवर्सिटीज में, बीएचयू जैसी यूनिवर्सिटी में, राजस्थान जैसी यूनिवर्सिटी में, लखनऊ जैसी यूनिवर्सिटीज
नहीं नहीं,
लोगों में इतना
में,
जग, नहीं
साहस होना चाहिए
जहाँ विद्या के घर
नहीं,
कि आप
हैं, वहाँ
भगवान दास
आक्रोश के साथ,
पर भी आपको साफ-साफ ये
जी,
आप आक्रोश के साथ इस
नजर आता है।
जब तक कौशल कौशल
तरह का विरोध ना करें। मैं चाहता हूं कि आप जिस
हम, हम ये नहीं कहना चाहते कि खाई
कौशल
तरह से सबने खड़े होकर,
और चौड़ी हो, हमारा ये उद्देश्य नहीं
कौशल
आप माफ करना, नहीं
है।
कौशल,
प्लीज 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 आप माफ करिएगा।
हम, हम, हम तो समानता परक चाहते हैं, लेकिन इसका
ये ये
ये
मतलब ये
देखिए,
मंच, ये मंच इस तरह के आक्रोश का और इस तरह की मानसिकता का बढ़ावा देने का नहीं है।
नहीं है कि आप समाज की सच्चाई को नकार दें। समाज की सच्चाई को नकारने से हकीकत नहीं बदलती,
ये अच्छा है।
कृपया करके जो वास्तविकता है
समाज की सच्चाई को
कौशल,
उसको स्वीकार करने की
नकारने से हकीकत नहीं
पवार
कोशिश
बदलती सर।
पवार,
करिए। मैं
जब
एक पवार, एक
आप सबके
तक आप संवाद
मिनट
बुद्धिनाथ जी
स्थापित नहीं
एक मिनट,
प्लीज, प्लीज बुद्धिनाथ जी, आप ये देखिए, आप हमें एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए और मैं कोशिश करूंगा।
करेंगे, जब तक आप संवाद स्थापित नहीं करेंगे, तब तक मुझे लगता है ये खाई बनी रहेगी।
ये ये देखिए, एक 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 सवाल ये है, जब तक इस देश में जगत गुरु शंकराचार्य दलित नहीं बनेगा तब तक ये ऐसा ही चलेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे सामने समय की पाबंदी, प्लीज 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 प्लीज, मैं नमस्कार। और ये आज का सत्र, ये दुर्भाग्य, कई बार क्या होता है कि जब अच्छा एक बहस होती है
आप आप
शंकराचार्य को
तो उसमें समय की
सभी
निकालो और वहां दलित चमार को बिठा
वजह से तो नहीं,
आप
दो, जब
तो आप, आप
सभी बड़े
ये सब खत्म हो
लोगों का बहुत बहुत
लोगों का,
जाए।
धन्यवाद। ये सत्र यही समाप्त होता है। जागरण संवादी का हम बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं। कितनी उत्तेजक, विचारोत्तेजक है, इतनी बहस हुई, यही रास्ता चलेगा, इन्हीं पर बात होगी।
चलो, ये अच्छी बात है कि हम लड़ाई करके भी ये देश में एक जगह है।
और एक सत्र है ये तो सर, अभी और मौके आएंगे। आप अपनी बात कहिए, ये अपनी बात कहिए।
और इस, इस सत्र की सुंदरता भी यही है कि हम
नमस्कार, जय हिंद।
बोलो बोलो, क्या है?
आपस में संवाद कर रहे हैं। इस स्तर की सुंदरता यही है कि हम डेमोक्रेटिक तरीके से आपस में अपनी बात कर रहे हैं, चाहे वो सहमत, सहमत असहमत हुआ जा सकता है,
नहीं है, नहीं है, इतना बस नहीं है एक आदमी से।
आप सभी की अनुमति से
आप सोच बदलो, कोई भी
सहमत असहमत हुआ जा सकता है, लेकिन
इस सत्र के
मकान नहीं जलना
नकारा नहीं जा सकता।
समापन की घोषणा करती
धन्यवाद।
चाहिए, कोई भी दलित बोल के मरना नहीं चाहिए।
हूँ। जैसा कि हमने पहले कहा था, बेहद संवेदनशील विषय, दलित साहित्य की चुनौतियाँ।